नमस्कार, मैं अंसारी सर, ANSARI INSTITUTE की तरफ से आप सभी का अभिनंदन करता हूं। आज का वीडियो इसके पहले की विषय वस्तु पर हम आए, आप तमाम लोग से अनुरोध है कृपया आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। आज का वीडियो तमाम भारतीय नागरिकों के लिए है जो किसी भी सरकारी दफ्तर से कोई भी ऐसी सूचना जो जनरल पब्लिक इंटरेस्ट की हो उसे प्राप्त करना चाहते हैं, वह एक विशेष कानून के तहत प्राप्त कर सकते हैं। जैसा कि पीछे आप बोर्ड में देख रहे हैं RTI लिखा हुआ, मैं विस्तारपूर्वक इसको बताऊंगा। इसके पहले कि मैं इसके बारे में आऊं, यह सूचना तमाम आम और ख़ास जन के लिए है। जो भी भारत के नागरिक हैं वह किसी भी विभाग से कोई भी ऐसी सूचना जो जनरल पब्लिक इंटरेस्ट की है उसे प्राप्त कर सकते हैं। अब आते हैं राइट RTI। जैसा कि आप देख रहे हैं ये एक संक्षिप्त रूप है, एब्रिविएशन है एक कानूनी नाम का, एक कानून का, जिसका फुल फॉर्म है राइट टू इंफॉर्मेशन, अर्थात हिंदी में कहेंगे सूचना का अधिकार। यह कानून 2005 में पास किया गया था। इस कानून के तहत आप किसी भी सरकारी विभाग से कोई भी सूचना जो कि आम जन की इंटरेस्ट का हो या रुचि का हो, आप उसे प्राप्त कर सकते हैं। इसके कुछ अपवाद हैं, उस अपवाद पर, उन बारीकियों पर हम लोग बाद में आएंगे। मैं विशेष बातें बता देता हूं कि यह तमाम भारतीय नागरिक इस सूचना का अधिकार प्राप्त से किसी भी सरकारी दफ्तर से, ऑफिस से, डिपार्टमेंट से, मिनिस्ट्री से और कोई भी ऐसा सं-, कोई भी ऐसी संस्था जो सरकारी पैसे से चल रही है उसे आप सूचना प्राप्त कर सकते हैं। अब इसके बारे में कुछ और बातें हैं। देखिए, सूचना अलग-अलग रूप में हो सकती हैं। कोई भी मटेरियल, रिकॉर्ड, डॉक्यूमेंट, देख लीजिए क्या क्या भाई, आप कोई भी record, document, memo, email, opinion, advice, press release, circulars, orders, log books, contract, ये कुछ बातें हैं, सैंपल, मॉडल, डाटा, ये तमाम, अ, जानकारियां आप प्राप्त कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि जब भी आप सूचना का अधिकार का प्रयोग करें, आप इसका प्रयोग एक जिम्मेदार नागरिक के तौर पे करें। कोई भी ऐसी सूचना जिससे आपको कोई विशेष लाभ नहीं है और जिससे हमारा संसाधन अर्थात हमारे सब सरकारी कर्मचारी का समय, पैसा बर्बाद हो रहा है, इस तरह की सूचना प्राप्त न करें। किसी भी डिपार्टमेंट को किसी को हैरेस करने के मकसद से, अर्थात आपका इंटेंशन, आपका इरादा सकारात्मक होना चाहिए, किसी भी नकारात्मक रूप में इस कानून का प्रयोग न करें। यह एक सलाह है, बाकी आपकी मर्जी। तो इस कानून का प्रयोग करके आप किसी भी सरकारी दफ्तर से जनरल पब्लिक इंटरेस्ट की सूचना प्राप्त कर सकते हैं। इसके कुछ अपवाद हैं। उस कोई भी ऐसा कानून जो देश की एकता, संप्रभुता या किसी भी तरह से देश के लिए कोई खतरा पैदा करता है, ऐसी जानकारी आपको नहीं मिलेगी। उसका लंबा चौड़ा एक कानून है, जब हम कभी डिटेल में उसमें बात करेंगे तो हम बताएंगे, क्योंकि आज का वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए हमने आपको संक्षिप्त में ये बातें बताई हैं। अब चूंकि हम इग्नू और एनआईओएस से लेकर वीडियो बनाते रहते हैं और ख़ास तौर से इग्नू और एनआईओएस के छात्रों के लिए हम अपनी सेवाएं देते हैं, कैरियर काउंसलिंग से लेके एडमिशन, असाइनमेंट, नोट, सजेशन, तमाम तरह की सूचनाएं हम देते हैं। उसी सिलसिले में हम ख़ास तौर से इग्नू के छात्रों के लिए इस सूचना का अधिकार का प्रयोग कैसे किया जा सकता है उस बात को डिस्कस करेंगे। देखिए, जैसा कि आप जानते हैं इग्नू में हर साल ढेर सारे छात्र एडमिशन लेते हैं। भारत की सबसे बड़ी ओपन यूनिवर्सिटी है। क्योंकि सबसे बड़ी ओपन यूनिवर्सिटी है, ढेर सारे छात्र एडमिशन लेते हैं तो कुछ ना कुछ समस्याएं भी आती हैं। कभी-कभी कुछ-कुछ समस्याएं इग्नू को चिट्ठी लिखने के बावजूद भी उसका समाधान नहीं होता है। इग्नू का अपना एक डेडिकेटेड पोर्टल है, आईग्राम के माध्यम से आप अपनी समस्याओं को, अपनी ग्रीवेंसेस को इग्नू तक पहुंचा सकते हैं और उसके माध्यम से बहुत सारी समस्याओं का समाधान भी होता है। तो जो छात्र आईग्राम का यूज करना चाहते हैं, आईग्राम से अपनी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। इग्नू के अलग-अलग डिपार्टमेंट में ईमेल वगैरह भी कर सकते हैं, इग्नू के रीजनल सेंटर को भी विजिट कर सकते हैं, तमाम तरह की सुविधाएं हैं। इसके अलावा अगर कुछ समस्याओं का समाधान नहीं हो रहा है तो आप सूचना के अधिकार का प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको बार-बार सूचित कर रहा हूं कि जब भी आप सूचना के अधिकार का प्रयोग करें, आप पूरी जिम्मेदारी के संग इसका प्रयोग करें। देखिए, हालांकि हमने एक लिस्ट बनाया है कि किन-किन बातों के लिए आप सूचना का अधिकार का प्रयोग कर सकते हैं, ये सिर्फ समझाने के लिए है, आपके प्रश्न कुछ भी हो सकते हैं।
कुछ अपवाद को छोड़कर आप देखिए, जनरली इग्नू के जो छात्र हैं उनका स्टडी मटेरियल लेट से आता है, कभी नहीं आता है, तो इस संबंध में वो अगर जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो सूचना के अधिकार से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। एडमिशन प्रोसेस क्या है, कैसा है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, वो तमाम जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। असाइनमेंट के मार्क्स अभी तक अपडेट नहीं हुए, आपने असाइनमेंट सबमिट कर दिया, आपके मार्क्स अपडेट अभी भी नहीं दिखा रहे हैं, आप इस कानून के तहत जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। रिजल्ट स्टेटस, आपका रिजल्ट अभी तक अपग्रेड नहीं हुआ, अपडेट नहीं हुआ है, उससे संबंधित जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं, क्यों डिले हो रहा, मार्क्स अभी तक अपडेट क्यों नहीं हुए। इसके अलावा marksheet, provisional certificate, degree certificate और ढेर सारी समस्याएं हो सकती हैं, ढेर सारे प्रश्न हो सकते हैं। आप RTI का प्रयोग करके अपनी समस्याओं का समाधान करने की कोशिश कर सकते हैं। अगर आप खुद RTI कर सकते हैं तो बेहतर है, आईग्राम का प्रयोग भी आप कर सकते हैं। अगर आपको RTI करने में, आईग्राम का इस्तेमाल करने में, क्वेश्चन फ्रेम करने में किसी तरह की समस्या का सामना करना पड़ रहा है तो हम आपकी सहायता के लिए हैं। आपका स्वागत है। आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमसे जुड़ सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपकी कोई भी समस्या हो, कोई भी RTI हो, हम उसमें आपका मदद करें। उम्मीद करता हूं कि हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, इसलिए आपसे अनुरोध है कृपया आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। नमस्कार, धन्यवाद।